Hello student, I am Dr Sarita Khandelwal from JDB Government Girls College. Student, chemical kinetics chapter को हम कंटिन्यू करते हुए आज हम वो फैक्टर्स देखेंगे जो कि रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करते हैं। बच्चों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक को पढ़ने के बाद ही एक्चुअली में केमिकल काइनेटिक्स का क्या यूज़ है, कैसे हम फैक्टर्स देख सकते हैं, कैसे रेट ऑफ रिएक्शंस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, हम उन फैक्टर्स को समझ सकते हैं। तो बच्चों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप इस टॉपिक को ध्यान से पढ़िएगा। बच्चों, सबसे जो पांच इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करते हैं वो है nature of the reactants, reactants का नेचर क्या है, उनकी प्रकृति क्या है। दूसरा है surface area of reactants, reactants का सरफेस एरिया। तीसरा है कंसंट्रेशन ऑफ the reactants, उनकी सांद्रता क्या है। तो पहले जो तीनों फैक्टर्स हैं वो रिएक्टेंट से संबंधित हैं। चौथा पॉइंट है टेम्परेचर, पांचवा है कैटलिस्ट। ये पांच पॉइंट तो वो पॉइंट्स हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करते हैं। इसके अलावा कुछ छोटे से पॉइंट्स होते हैं जैसे कि pH of the medium, nature of the solvents, radiation effects, pressure of the reactions. ये जो होते हैं ये फैक्टर्स भी रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करते हैं। हम इन्हें ब्रीफली समझें। तो स्टूडेंट्स, हम एक एक करके सारे पॉइंट्स को देखते हैं कि किस तरह से फैक्टर्स होते हैं वो रेट ऑफ रिएक्शंस को प्रभावित करते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है नेचर ऑफ the reactant. आप ज, आप अच्छे से जानते हैं जब केमिकल रिएक्शंस होती है तो कुछ बॉन्ड्स टूटते हैं, कुछ बॉन्ड्स नए बनते हैं। तो जो जो रेट ऑफ रिएक्शंस है वो इन बॉन्ड्स के टूटने या बनने पर डिपेंड करता है, और ये जो चीज़ है वो रिएक्टेंट के नेचर पर डिपेंड करता है कि रिएक्टेंट का नेचर क्या है। रिएक्टेंट जो नेचर है वो आप देखेंगे कि जो होमोजेनस रिएक्शंस होती है जिसमें सभी रिएक्टेंट एक ही फिजिकल स्टेट में पाए जाते हैं उन्हें होमोजेनस रिएक्शन कहते हैं, उसकी रेट ज़्यादा होती है। और जो हेट्रोजेनस रिएक्शंस जिसमें जो रिएक्टेंट है वो अलग-अलग प्रकृति के होते हैं उनकी रेट कम होती है। समान प्रकृति का होना है उसका मतलब यह है कि सभी रिएक्टेंट मान लो गैसियस स्टेट में है तो रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होगी, सभी द्रव में है तो रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होगी, सभी सॉलिड में है तो रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होगी। लेकिन मान लो कुछ रिएक्टेंट सॉलिड में है, कुछ लिक्विड में है, कुछ गैस में है तो रेट ऑफ रिएक्शन कम होगी। तो पहली चीज़ तो आपको समझ में आई कि होमोजेनस रिएक्शन होती है उसकी जो रेट ऑफ रिएक्शन होती है वो हेट्रोजेनस रेट ऑफ रिएक्शन से ज़्यादा होती है।
तो आपको होमोजीनस रिएक्शन और हेट्रोजीनस रिएक्शन से ये बात तो समझ में आई कि जो रेट ऑफ रिएक्शंस होती हैं वो क्रियाकारकों की भौतिक अवस्था, फिजिकल स्टेट ऑफ रिएक्टेंट्स पे डिपेंड करती हैं कि वो लिक्विड है, गैसियस है या सॉलिड है। बच्चों, अगर सारे रिएक्टेंट गैसियस फॉर्म में हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज़्यादा फास्ट होगी, फिर लिक्विड में, फिर सॉलिड में। तो आपको ये बात समझ में आई कि सबसे ज़्यादा रेट ऑफ रिएक्शन गैस में है, फिर लिक्विड में है, फिर सॉलिड में है। तो पहला पॉइंट आपको होमोजेनस रिएक्शन और हेट्रोजीनस रिएक्शन का समझ में आ गया, फिर आपको भौतिक अवस्था का पॉइंट समझ में आ गया। तीसरा पॉइंट नेचर ऑफ रिएक्टेंट्स में आप ये देखिए कि आप देखते हैं कि rate depends on the number of the collision और encounters between the reacting species. तो ऑब्वियसली अगर पदार्थ गैसीय अवस्था में होगा तो कोलिजन आसानी से होगी और ठोस अवस्था में होगा तो कोलिजन सबसे मुश्किल से होगी। यही कारण है कि अगर रिएक्टेंट गैसियस स्टेट में होते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज़्यादा होती है और सॉलिड स्टेट में होते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन सबसे कम होती है। तो नेचर ऑफ रिएक्टेंट में हमने एक होमोजेनस रिएक्शन, हेट्रोजीनस रिएक्शन को समझा, फिर हमने भौतिक अवस्था देखी और हमने देखा कि भौतिक अवस्था का प्रभाव क्यों पड़ता है, क्योंकि जो रेट होती है वो directly proportional to number of the collision होती है। दूसरा पॉइंट हम देखेंगे surface area of the reactant. Heterogeneous reactions occur at the interface of two phase of the reactant. If one reactant is solid, rate increase with the in surface area of the solid phase reactant. अगर रिएक्टेंट सॉलिड है तो जैसे जैसे सॉलिड का सरफेस एरिया बढ़ेगा रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ती है। सॉलिड का सरफेस एरिया का मतलब ये है कि कोई भी सॉलिड रिएक्टेंट होता है उसकी सरफेस पे ही रिएक्टिव साइट्स होती हैं जहाँ पर रिएक्शंस होती है। तो ऑब्वियसली जैसे जैसे सरफेस एरिया बढ़ेगा तो नंबर ऑफ रिएक्टिव साइट्स बढ़ेगी और रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगी। तो ये जो surface area of the reactants है, ये जो फिनोमिना है या फैक्टर्स है, ये सॉलिड रिएक्टेंट के संबंध में आता है। तो अगर आपकी रिएक्शंस में एक भी सॉलिड रिएक्टेंट है तो आप पाएँगे कि जैसे जैसे आप सॉलिड रिएक्टेंट का सरफेस एरिया बढ़ाते हैं रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाती है, क्योंकि जो रिएक्शंस होती हैं वो सॉलिड की सरफेस पे पाई जाने वाली रिएक्टिव साइट्स पे होती है और जैसे जैसे सरफेस एरिया बढ़ता है ये रिएक्टिव साइट्स बढ़ती है। Surface area increases, area of contact between reactants increase, rate of encounter between the reactant increase, rate increase. तो आपने देखा कि सरफेस एरिया बढ़ने के कारण एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट बढ़ जाता है क्योंकि रिएक्टिव साइट्स बढ़ जाती है, रेट ऑफ एनकाउंटर बढ़ जाता है, रेट बढ़ जाती है।
अब बात यह आती है कि सरफेस एरिया बढ़ाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो अगर हम सॉलिड है उसको हम सब डिवाइड करते हैं तो उसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है। तो अगर आप एक सॉलिड ले रहे हैं, आपने एक सॉलिड को पाउडर की फॉर्म में लिया तो उसका सरफेस एरिया सबसे ज़्यादा होगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज़्यादा होगी। तो सरफेस एरिया किस तरह से बढ़ाया जा सकता है? सब डिवीज़न के द्वारा सरफेस एरिया बना बढ़ाया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप देख रहे हैं कि जब एक गरम कील जो है उसको ऑक्सीजन में रखा जा रहा है, आप राइट हैंड साइड देखिए जाल में एक गरम कील है, उसको ऑक्सीजन में रख के जला रहे हैं तो सिंपल ये इस तरह से जल रही है। लेकिन अगर हम स्टील वूल, वूल जो होता है उसका सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, उसको अगर हम जलाएंगे ऑक्सीजन में रख के तो आप देखिए कि कितनी तेज़ी से आग लग रही है। तो इसका कारण क्या हुआ? क्योंकि सरफेस एरिया जो वूल है, स्टील वूल है, उसका ज़्यादा होगा स्टील नेल के कंपैरिजन में। तो दूसरा जो पॉइंट है सरफेस एरिया ऑफ रिएक्टेंट, उसका जो कंक्लूजन है वो ये है कि जैसे ही सरफेस एरिया बढ़ता है रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाती है और सरफेस एरिया सब डिवीज़न के द्वारा बढ़ाया जा सकता है। इस दिए गए एग्जाम्पल में आप देखिए कि फर्स्ट जो फिगर है उसका वॉल्यूम और जो लास्ट फिगर है उसका वॉल्यूम तो वन मीटर क्यूब है, लेकिन जैसे जैसे हम इसे डिवाइड करते जा रहे हैं फर्स्ट फिगर का जो एरिया है वो सिक्स मीटर क्यूब है, फिर सेकंड जब हमने इसको आधा आधा कर दिया तो प्रत्येक का वॉल्यूम जो एरिया होगा वो एट मीटर क्यूब हो गया, फिर हमने इसे चार में बांट दिया तो बारह मीटर क्यूब हो गया, फिर हमने इसे और बांटते जा रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि किस तरह से वॉल्यूम, आयतन तो सेम है लेकिन जो सरफेस एरिया है वो बढ़ रहा है और यही कारण है कि रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाती है। बच्चों अब हम रेट ऑफ रिएक्शन पे कंसंट्रेशन का प्रभाव देखते हैं। बच्चों जो अनुगतिकी का नियम होता है या रेट लॉ होता है उसके अनुसार जो रेट ऑफ रिएक्शन होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कंसंट्रेशन ऑफ the reactants के। और आप ये जानते हैं कि रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको रिएक्शन करने से पहले टकराना पड़ता है विथ प्रॉपर ओरिएंटेशन और एनर्जी। ये दोनों ही फैक्टर्स वो कब बढ़ते हैं? जब सांद्रता बढ़ती है। जितनी ज़्यादा सांद्रता होगी कोलिजन की संभावना उतनी ही ज़्यादा होगी और रेट ऑफ रिएक्शन उतनी ही ज़्यादा होगी। फॉर एग्जांपल एच टू और आई टू की रिएक्शन होके ट्वाइस एच आई बनता है, तो ये देखा गया कि जब एच टू और आई टू की सांद्रता बढ़ा दी जाती है तो रेट ऑफ रिएक्शंस बढ़ जाती है। तो इसी वजह से अनुगतिकी ने सिद्धांत ने ये रेट ऑफ रिएक्शन को कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इसीलिए रखा क्योंकि जितनी ज़्यादा सांद्रता होगी बच्चों क्या बढ़ता है, नंबर ऑफ कोलिजन बढ़ता है और इस वजह से रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ती है।
तो आपको समझ में आ गया कंसंट्रेशन का प्रभाव। देखो आप इस एग्जाम्पल में देखो कि फर्स्ट फिगर से जब हम सेकंड फिगर में जाते हैं तो कंसंट्रेशन बढ़ रही है, कंसंट्रेशन बढ़ रही है। तो आप खुद ही देखिए कि जो ये फिगर है फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट में ग्रीन और रेड गोले कम है, जबकि जो सेकंड में ग्रीन और रेड गोले ज़्यादा है। तो आप खुद ही देख के बता सकते हैं कि किसमें कोलिजन की संभावना ज़्यादा होती है। और जो रेट ऑफ रिएक्शन होती है वो सारा खेल किसका होता है, कोलिजन का। जितनी इफेक्टिव कोलिजन्स की संख्या ज़्यादा होगी, रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होगी। यही कारण है कि कंसंट्रेशन ऑफ the reactant सीधे सीधे तौर पे रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करता है। अब हम चौथा जो फैक्टर स्टडी करेंगे वो है टेम्परेचर। बच्चों ये देखा गया है कि जब टेम्परेचर बढ़ाया जाता है तो क्या बढ़ता है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल। मैं मॉलिक्यूल्स की जो एवरेज काइनेटिक एनर्जी होती है वो बढ़ जाती है। आपने गैस स्टेट में भी देखा था कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होती है। तो जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे काइनेटिक एनर्जी होती है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। अब काइनेटिक एनर्जी के इंक्रीज़ होने पे क्या होता है, जब एवरेज काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज़ होती है तो पार्टिकल्स होते हैं वो तेज़ी से मूव करते हैं, तो कोलिजन एनर्जी और कोलिजन फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है। मतलब इकाई समय में होने वाली कोलिजन्स की संख्या बढ़ जाएगी, क्योंकि अब पार्टिकल्स होते हैं वो ताप के प्रभाव से तेज़ी से मूव कर रहे हैं और इसी वजह से रेट ऑफ रिएक्शंस बढ़ जाती है। तो आप ये देखेंगे कि टेम्परेचर बढ़ाने पर रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाती है। और प्राय ये देखा गया है कि तापमान में 10 डिग्री वृद्धि करने पर जो वेलोसिटी है या रेट ऑफ रिएक्शन है वो लगभग दुगनी या तिगनी बढ़ जाती है। तो क्या बात आई समझ में? पहली बात तो ये समझ में आई कि रेट ऑफ रिएक्शन क्या होती है, बढ़ जाती है तापमान बढ़ाने के साथ। और दूसरी बात ये समझ में आई कि जब तापमान में 10 डिग्री की वृद्धि करते हैं तो रेट पे दुगना या तिगनी की वृद्धि होती है। तो ये बात आपको समझ में आई। ये आप ग्राफ से भी देख सकते हैं। रिएक्शन रेट और जब टेम्परेचर के बीच में ग्राफ बनाया तो आप देख रहे हैं जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ रही है। अब जो पांचवा फैक्टर है जो रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करता है वो कैटलिस्ट की प्रेजेंस और एब्सेंस होती है। तो इसके प्रभाव को देखने के पहले हम पहले एक बार ब्रीफली ये देख लेते हैं कि कैटलिस्ट होते क्या हैं। कैटलिस्ट वो पदार्थ होते हैं जो रिएक्शन की रेट को बढ़ा देते हैं विदाउट रिएक्शन में पार्टिसिपेट किए हुए या केमिकल, उनमें कोई केमिकल चेंज नहीं आता, वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं लेकिन रिएक्शन के अंत में जैसे थे वैसे वापस हमें मिल जाते हैं, उनमें कोई केमिकल चेंज नहीं आता है, उनका कोई यूज़ कैटलिस्ट का नहीं होता है। तो कैटलिस्ट क्या होते हैं, वो रिएक्टेंट नहीं होते हैं क्योंकि उनकी सांद्रता पे, उनकी प्रकृति पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, जैसे हैं वैसे हमें प्राप्त हो जाते हैं। पहली चीज़, ये बाह्य पदार्थ होते हैं जो कि अभिक्रिया में भाग लेंगे, अभिक्रिया की रेट को बढ़ा देंगे, खुद वैसे के वैसे मिल जाएंगे और फाइनली हमें रेट बढ़ी हुई रिएक्शन रेट मिल जाती है। ये कैटलिस्ट किस तरह से रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाते हैं, ये मैकेनिज्म को ही चेंज कर देते हैं और इस मैकेनिज्म को चेंज होने के कारण जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो चेंज हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए, जब हम कैटलिस्ट नहीं ले रहे हैं तो जो ये रेड वाला ग्राफ है वो बता रहा है एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट कैटलिस्ट, ठीक है। अगर हम कैटलिस्ट ले लेते हैं तो जो ब्लू वाला ग्राफ बता रहा है वो बता रहा है एक्टिवेशन एनर्जी, अ, विद कैटलिस्ट। आप खुद देखिए कि जब कैटलिस्ट प्रेजेंट नहीं है तब एक्टिवेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा है, इतनी है, और जब कैटलिस्ट प्रेजेंट है तो एक्टिवेशन एनर्जी कम हो गई। तो ऑब्वियसली कैटलिस्ट की प्रेजेंस के कारण रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ने का कारण क्या है, क्योंकि वो रिएक्शन को उस पाथवे पे ले जाते हैं जहां पर एक्टिवेशन एनर्जी कम होती है और इसी वजह से रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाती है। आप देखेंगे कि कैटलिस्ट की प्रेजेंस से रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के नेचर पे कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, ये सिंपल एक पाथ को चेंज कर देते हैं, मैकेनिज्म को चेंज कर देते हैं और मैकेनिज्म को उस डायरेक्शन में ले जाते हैं जहां कम एक्टिवेशन एनर्जी की आवश्यकता होती है। तो कैटलिस्ट का मुख्य काम क्या है, lowers the activation energy for a chemical reaction. तो आपसे कोई पूछे कि कैटलिस्ट किस तरह से activation energy, rate of reaction को बढ़ाते हैं, तो आप बता सकते हैं कि एक्टिवेशन एनर्जी को कम करके। आपको, अ, समझ में आया, जैसे आप, अ, आर वन से और are to की रिएक्शन से आपको प्रोडक्ट बन रहा है, तो आप देखेंगे कि पहले क्या होगा, कैटलिस्ट are one से रिएक्शन किया और आपका product P one plus I मिला, आई ने are to से, अ, रिएक्शन किया और आपको, अ, पी टू प्रोडक्ट मिला। तो ये देखिए कि आप आई क्या है, इंटरमीडिएट, तो आपको प्रोडक्ट तो वही मिल रहा है, कैटलिस्ट के यूज से प्रोडक्ट के नेचर पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। आप रिएक्शन चाहे कैटलिस्ट की प्रेजेंस में कराएं या रिएक्शन कैटलिस्ट की एब्सेंस में कराएं, हमेशा प्रोडक्ट वही होगा, सिर्फ और सिर्फ ये रेट ऑफ रिएक्शंस को बढ़ा देते हैं। For example K C L three, K C L O three के साथ अगर बहुत थोड़ी मात्रा में एम एन ओ टू मिला देते हैं तो अपेक्षाकृत कम तापमान पे भी के सी एल ओ थ्री के अपघटन के वेग में काफ़ी वृद्धि हो जाती है और ओ टू अधिक बनने लगती है। तो ये क्यों हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, एम एन ओ टू जो है वो एज अ कैटलिस्ट काम कर रहा है। तो कैटलिस्ट का काम क्या होता है, सिर्फ रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देना।
बच्चों, ये तो आपने पाँच पॉइंट देखे कि पाँच फैक्टर्स देखे जो रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित कर रहे हैं, जिसमें तीन फैक्टर रिएक्टेंट से संबंधित है, उसकी कंसंट्रेशन, उसकी नेचर और उसकी सरफेस एरिया, और फिर बाकी दो फैक्टर्स टेम्परेचर और कैटलिस्ट पे संबंधित है। बाकी कुछ छोटे-छोटे फैक्टर्स और हैं जो स्पेसिफिक टाइप ऑफ रिएक्शंस को प्रभावित करते हैं। For example pH of the medium, अगर माध्यम जलीय है तो अभिक्रिया होती है वो पीएच पर डिपेंड करती है, तो जलीय माध्यम में होने वाली अभिक्रिया पीएच पर डिपेंड करती है। एक तो ये बात समझ में आई। एक पॉइंट ये और है कि जो रिएक्शंस होती है वो मीडियम के नेचर पे भी डिपेंड करती है। मान लो आप आयनिक क्रियाकारक ले रहे हैं और आप रिएक्शन अगर पोलर सॉल्वेंट में कराते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होगी, अगर नॉन पोलर सॉल्वेंट में कराते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन कम होगी। ये ठीक उसी तरह है कि डिज़ोल्व लाइक डिज़ोल्व, मतलब अगर, अगर जो रिएक्टेंट्स है वो भी पोलर है और मीडियम भी पोलर है तो रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होगी, और अगर जो रिएक्टेंट्स है वो नॉन पोलर है और मीडियम भी नॉन पोलर है तो रेट ऑफ रिएक्शन तभी भी ज़्यादा होगी। अगर रिएक्टेंट्स और मीडियम का जो एनवायरनमेंट है या जो नेचर है वो अलग-अलग होगा तो रेट ऑफ रिएक्शन कम होगी। बच्चों, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर और है, वो है प्रेशर ऑफ the reaction, जो कि तब बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है जब रिएक्टेंट्स होते हैं वो गैसियस नेचर के होते हैं। तो हम इसको भी थोड़ा सा मैं एक बार बोल देती हूँ। जब मान लो कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहे हैं और रिएक्टेंट के मोलों की संख्या ज़्यादा है और प्रोडक्ट के मोलों की संख्या कम है। For example H two plus thrice H two is equal to twice N H three. तो आप ये देखेंगे, मैंने कौन सी रिएक्शन की बात की बच्चों, H two plus thrice H two is equal to twice N H three. बच्चों, इस रिएक्शन में क्या हो रहा है कि अगर हम देखें कि रिएक्टेंट के मोल्स कितने हैं, चार, और अगर प्रोडक्ट के मोल की बात करूं तो मोल कितने हैं, दो। तो आप देखेंगे कि ऐसे रिएक्शन जिनमें कि रिएक्टेंट के मोल ज़्यादा होते हैं, प्रोडक्ट के मोल कम होते हैं, उनमें दाब बढ़ाने पर वेग बढ़ जाता है, रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाती है। लेकिन अगर रिएक्टेंट के मोल कम होते हैं और प्रोडक्ट के मोल ज़्यादा होते हैं तो दाब बढ़ाने पर रेट ऑफ रिएक्शन कम हो जाती है। For example P C L five से P C L three plus C L two का बनना, यहाँ रिएक्टेंट के मोल कम है और प्रोडक्ट के मोल ज़्यादा हैं, तो क्या हो जाएगी, दाब बढ़ाने पर रेट ऑफ रिएक्शन कम हो जाएगी। तो बच्चों, हमने आ, पाँच फैक्टर्स हैं उनको तो हमने डिटेल में डिस्कस किया, और जो आ, दो तीन फैक्टर्स हैं जैसे कि pH of the medium, nature of the medium and pressure of the reaction, उसको मैंने ब्रीफली बताया है। तो ये आठों फैक्टर्स हैं जो कि मेनली रेट ऑफ रिएक्शंस को प्रभावित करते हैं।
तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम ये factors affecting rate of reactions को ख़त्म करते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आप इसे अच्छे से पढ़िए। इसमें हम टेम्परेचर का और कंसंट्रेशन का इफ़ेक्ट जो है वो रेट लॉ और आर्हेनियस इक्वेशन का आधार है, उसे हम आगे डिटेल में और पढ़ेंगे। अभी फ़िलहाल आप इन आठ जो पॉइंट्स हैं जो कि फैक्टर्स हैं उनको अच्छे से समझिए। Thank you so much students.